उत्तर प्रदीश सरकार में उप्प मुख्य मंत्री कैशव प्रसाद मौर्रे ने मुरादबात के अधिकारीयों के साल सर्केट हाउस में समिक्षा बैठक की बैठक के बाद मीडिया सुरूबर होते हुए डिप्टी केशव प्रसाद मौर्रे ने βताया कि जिले का विकास हमारी प्रात मिकता है मुरादबात में चार्टर्ड अकाउंट की हत्या हुई थी उस खटना को अंजाम देने वाले आरोपियों की गिरफतारी के लिए निर्देशित किया गया है अधिकारियों से जो फीडबेक मिला है वो संतोष जनक है मुरादबात विकास की और अगरसर है मुरादबात में विश्व विध्याले इस्तापित होने जा रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के निर्दत्व में देश आगे बढ़ रहा है तो वहीं योगी जी के उत्तर प्रदेश विकास की और अगरसर है 2024 में हम लोकसभा की 80 सीटे जीतेंगे 2014 में हम संबल, मुरादबाद और अमरोहा की सीटे जीते थे 2019 में हम ये तीनों सीटे हार गए थे 2024 में हम उत्तरप्रदेश की सीटे सभी जीतेंगे सपा की मुख्या खिलेश यादव लगतार एहंकार पूर बयान देते रहते हैं हमारा वैचारिक वर राजनेतिक दरश्टि विरोधी दलका भी नेता होता है उसके प्रतिहम आदर पूर्वक शब्दों का प्रयोग करते हैं जबकि एखिलेश यादव आपमान जनक शब्दों का इस्तमाल करते हैं वो सैफ़ाई परिवार को पिछड़ा वर्ग का मानते हैं बाकी किसी को पिछड़ा वर्ग का नहीं मानते उनका बस चले तो मुझे सब इस्थानों से हटा दें समाधवादी पार्टी समाथवादी पार्टी बनने जा रही है सपा दूपता हुआ जहाज है सपा का उत्तरप्रदेश की राजनेती में कोई भविश्य नहीं सपा के पास गुंडे और माफिया हैं उनके पास जनता नहीं है निकाय चुनाफ की सवाल पर बोलते हुए कहा कि कल को सुप्रीम कोट में सुनवाई है भाजपा चुनाफ को लेकर पूरी तैयारी में है वहीं हिंदू नववर्ष की छुट्टी पर प्रतिकरिया देते हुए कहा कि हिंदू नववर्ष पर देश की संसद में छुट्टी हुई मैं उसका स्वागत करता हूँ हम लोगों ने सरकार इस तर पर भी विवस्ता की है और जो इस तरह की बयान देते हैं उनको बयानों का कोई महत्व नहीं होता ऐसे बयान को मैं Reject करता हूँ मुरादबाद से परवेज अणसारी की रिपोर्ट प्रवादी पार्टी के मुख्या श्री अखले स्यादो जी लगातार अहंकार पूर बयान देते रहते हैं और मैं जब भी हमारा जो व्यचारिक दृष्टी से राजनेतिक दृष्टी से विरोधी दलका भी नेता होता है तो उसके प्रती आदर सूचक सब्दों का प्रियोग करते हैं लेकिन अकले स्यादो जी की आदत है अपमान जनक स सब्दों का प्रियोग करना और पिछरा वर्ग का मतलब वो सैफाई परिवार को पिछरा वर्ग मानते हैं बाकि किसी को पिछरे वर्ग का नहीं मानते हैं इसलिए वहां जो गलत सब्दों का प्रियोग लगातार करते हैं और जो जहेर उगलने का काम करते हैं वहां सब आप पार्ट वादी पार्टी बनने जा रही है। प्रदेश मजबूती से आगे बढ़ रहा है और इसका हमें लगातार जब भी चुनाओ होते हैं उसमें विजय मिलती है सरकार में हम लोग आते हैं और जनता की सेवा करते हैं। करते हुए चुनाओ कराएंगे या स्वागत करता हूँ। सरकार के माध्यम से स्री रामचरित मानस का अखंड पाठ हर जिले में कराया जाएं समित्यों गठन करके। या नौरात्री का समय है तो माधुरगा सबस्ति का पाठ कर आया जाएं। ऐसे आयोजन किये जाएं। हम लोग सरकारी अस्तर पर भी विवस्ता की है। और जो इस परकार के बयान देते हैं। उनके बयान का कोई महातु नहीं है। और ऐसे बयान को मैं रिजेक्ट करता हूँ। मुरादाबाद दौरे के क्रम में पहले तो एक निजी चैनल का कारकम था। मैं उसमें गया था। लेकिन उसके बाद भारती जंता पार्टी का जो कोर ग्रूप है। उस कोर ग्रूप के साथ बिस्तार से चर्चा किये। फिर हमारे पार्टी के जो मंडल अध्यच और उसके उपर के सभी पदादिकारी हैं। उनके साथ बैठने का काम हुआ। जिले के अंदर जो विकास के काम चल लाए हैं। उसके संबन में कारकरताओं से भी फिडवेक लिया। और फिर जिले की ये समिच्छा बैठा कभी मैं विस्तार से कर रहा था। और जिले का विकास हमारी प्रात्मिकता है। सबसे पहले तो मैं मुरादाबाद के निवासियों को यहाँ पर जो इस बार का हमारा उत्तर प्रदेश सरकार का बजट आया है। उसमें यहाँ एक विश्विद्याले अस्तापित होने जा रहा है। इसके लिए बधाई भी दूँगा। और आने वाले समय में स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के अंतरगत कई पर योजनाए हैं। विकास प्राधिकण के माध्यम से कई प्रोजेक्ट हैं। लोगमार्ण विभाग की दृष्टी से सेतु निगम की दृष्टी से कई प्रोजेक्ट हैं। ग्राम विकास विभाग की दृष्टी से जो ग्राम चवपाल हैं। जो समूहों का गठन करके महिला ससक्ती करण का वियान है। इन सभी छेत्रों में बल देते हुए। आज की बैठक के माध्यम से जो यहां हमारे एक चार्टेड एकाउंटेंट की हत्या हुई थी। उस हत्या से जुड़े हुए जो असली अपराधी हैं उनको जल्द से जल्द खोज निकालने के लिए भी निर्देश दिया गया है। माननी विधायक हों चाहे विधानपरिशत के सदस्थ हों। इनके माध्यम से जो समेश्याएं हैं बताई जाती हैं उनको सरोच प्राध्मिक्ता के आधार पर समाधान करना है। मैं 25 जिलों के प्रभारी के नाते कभी भी ये स्विकार नहीं कर सकता कि मेरे आने पे मेरे बात सुनी जाए और मेरे कारकरता की बात न सुनी जाए। मेरे कारकरता की बात को सुना जाए। वैसे अधिकारियों से जो फिडवैक मिला है वो संतोज जनक है। जिला विकास के पत पर देजी से आगे बढ़ रहा है। यहां जो भी समिश्याएं आई हैं उन समिश्याएं को लेकर के चर्चा हुई है। जो जिले की आज की बैठक के माध्यम से निर्देश दिये गए हैं उनका अनुपालन करते हुए जो जिले से संबंदित हैं जो मंडल अस्तर से संबंदित हैं उनका समधान करें और जो सासन से संबंदित हैं उन समिश्याएं को सासन को प्रेशिद करने का काम करें। दूसरा राजनितिक सवाल पूछें उससे पहले मैं ये कह दे रहा हूं कि 2024 के लोकसभा चुनाओं हम उत्तर प्रदेश में तो 80 में 60 सीटे जीतेंगे लेकिन 2014 में मुरादाबाद भाजपा के पास थी, हमरोहा भाजपा के पास थी, संबल भाजपा के पास थी तो जो सीटें हम 2019 में निशित तोर से ओट अधिक पा करके 2014 से फिर भी हार गए थे, 2024 के लोकसभा चुनाओं में उन सभी सीटों को हम जीतेंगे और उत्तर प्रदेश से 80, देश से 400 पार के साथ मानी नरेंद मोदी जी के नेतुत में सबसे मजबूत सरकार सोतन भारत की बनान का काम करेंगे यहां मैं राजनीतिक दृष्टी से आपके सवाल आओं उससे पहले मैं बता जिए जी